एलो गाईज, वन्स अगेन वेलकम बैक माई यूटूब चेनल बॉटनी अड़ा में आपका स्वागत है तो आज की वीडियो में मैं आपके लिए बीसी 30 अर बॉटनी यूनिट फस्ट का नेक्स टॉपिक लेकर आई हूँ जिसका नाम है प्लाजमोलाइसिस यानि की जीवद्रव संकुचन तो सबसे पहले मैं आपको इसका इंट्रो देटी हूँ फिर डेफिनेशन बताऊंगी यह डेफिनेशन मैंने गलती से डाल दिया यह इंट्रोडक्शन है फिर मैं डेफिनेशन बताऊंगी इसकी तो चलिए स्टार्ट करते हैं जब किसी प्लांट सेल को संपराशरी विलियन अब संपराशरी विलियन क्या होता है या जैसे कि कोई बाउल है बाउल में कोई सॉल्यूशन भराए और कोई कोशिका को जब अपन उस बाउल में डालते हैं और कोशिका के अंदर भी कोशिका द्रवे भराए तो जो बाहिरी विलियन की सांदरता मतलब की जो बाउल में सॉल्यूशन भराए उसकी सांदरता और कोशिका के अंदर जो द्रवे उसकी सांदरता जो दोनों की सांदरता बराबर होती है तो उसे संपरासरी विलियन कहते हैं तो जब किसी प्लांट शेल को समपरासरी विलियन में रखते हैं तो दोनों विलियनों का परासरन बिभव समान होने के कारण परासरन की किरिया नहीं होती है ठीक है जब किसी प्लांट सेल को समपरासरी विलियन में रखा तो वहाँ पे प्लाजमोलाइसिस की किरिया नहीं हुई फिर क्या हुआ जब किसी प्लांट सेल को अती परासरी विलियन में रखते हैं तो प्लाजमोलाइसिस की किरिया होती है अब अतिपरासरी विलियन क्या होता है जब बाहिरी विलियन की सांदरता अधिक होती है कोशी का द्रवी की सांदरता कम होती है ठीक है मतलब जो वाउल में रखे सॉल्यूशन की सांदरता जादा है और कोशी का मिस्तित कोशी का द्रवी की सांदरता कम है ऐसे विलियन में जब हमने plant cell को रखा तो cell में exoosmosis बाहाई परासरन होता है जिससे cell का जो जल है वो बाहर निकल जाता है और cell की आयतन में कमी आ जाती है तो ये process plasmosis के लाती है अब plasmosis की दो definition है आपको जो नसी अच्छी लगया आप याद करिएगा मैं बताती हूँ plant cell को जब किसी hypertonic solution या अथी परासरी विलियन में रखने पर cell का जीव द्रवे cell wall से अलग होकर सुकुरने लगता है जिसे plasmosis केते हैं plant cell को जब हमने किसी hypertonic solution में रखा तो उसका जो cell का जीव द्रवे है वो cell wall से अलग हो गया और अलग होकर सुकुरने लगा जिसे plasmosis केते हैं एक और definition है अती परासरी विलियन की उपस्तिती में किसी कोशिका में इस्तिद्विलायकों के अणुओं में गमन की वहपिर के लिया जिसके कारण जीव द्रवे कोशिका बित्ती से अपना contact छोडने लगता है देट इस plasmosis, plasmosis केहलाता है ठीके गाइस, चलिए अब types of plasmosis बताती हूं में plasmosis की किरिया निम्न तीन चर्णों में पूर्ण होती है limiting plasmosis, इनसी pine plasmosis, evident plasmosis जब किसी सामाने शेल को hypertonic solution में रखते हैं तो उसमें plasmosis की किरिया होती है जैसा कि मैंने आपको बताया था कि संपरासरी विलियन में रखते हैं hypertonic solution में रखते हैं तो उसमें plasmosis की किरिया होती है step 1 में क्या होता है plant cell hypertonic solution में रखने पर vacule छोटी हो जाती है ये step 1 है limiting इसमें क्या हुआ कि जो plant cell है ना उसको जब हमने hypertonic solution में रखा तो ये जो vacule है ना ये side में छोटी सी दिखाई दे रही है ये vacule छोटी हो जाती है TP कम हो जाता है cell volume भी कम हो जाता है cytoplasm का cell wall पर दवाव कम हो जाता है और exosmosis की किरिया आरंब हो जाती है step 1 में ये process होती है step 2 में लगातार कोशिक हो है hypertonic solution में रखे रहने पर exosmosis की किरिया जारी रहती एवं जीवद्रवी शुकुड कर cell wall से अलग हो जाता है step 2 में जो जीवद्रवी होता है वो अलग होकर क्या होता है step 3 में क्या होता है इस किरिया में exosmosis की किरिया जारी रहती है एवं जीवद्रवी सुकुड कर cell से एक कौने में एकतरित हो जाता है ये plasmolysis की antim अवस्ता होती है जिसे evident plasmolysis कहते है ये जो होती है ये सबसे last stage होती है देखिए ये third stage में ये जो plasmolysis है ये पूरा सुकुड की एक कौने में आ गया अब important of plasmolysis plasmolysis के importance plasmolysis के लिए दोरा कोशिका की जीविता का पता लगाया जा सकता है ये करिया cell wall की पारगम मिता वा plasmolysis की अर्ध पारगम मिता का पता लगाया जा सकता है plasmolysis दोरा cell में बहाई परशरंड वा d-plasmolysis दोरा cell में अंता परशरंड की करिया का पता लगाया जा सकता है plasmolysis तो मैंने आपको बता दिया D-plasmolysis में आपको आगे बताऊंगी मास्ट मशली अचार जैन जैली नमक तेल जैसे अतिपरासरी विलियन बनाकर उसमें रखते हैं जिससे बाहर के जो कवक एवं जीवानूं के प्रवेश करने में इनका जीवद्रवे संकुचन हो जाता है और लंबे समय तक जीवद्रवे संकुचन से इनकी मिलत्ती हो जाती है आलवनी जल में उगने वाले पादप समुद्री जल में नस्ट हो जाती है ये सब ही आपको याद करने पड़ेंगे बहुत इजी हैं ये सब ही प्लाजमोलाइसिस के इन्पोर्टेंस है अब डी प्लाजमोलाइसिस प्लाजमोलाइसिस के जस्ट बिप्रीत ये किरिया होती है जब जीवद्रवे संकुचित सेल को अलप परासरी विलियन अलप परासरी विलियन क्या होता है बाहिरी विलियन की सांदरता कम और कोशी का द्रवी की सांदरता अधिक होती है मतलब जो बाउल मेरा की सॉल्यूशन की सांदरता कम होती है और सेल का जो साइटो प्लास में उसकी सांदरता अधिक होती है ऐसा विलियन अलप परासरी विलियन कहलाता है तो जब जीवद्रवी संकुचित जो सेल होती है उसे अलप परासरी विलियन में रखते है तब अंता परासरेंट की किरिया के द्वारा जल सेल में प्रवेश करने लगता है कुछ समय पश्चाद जीवद्रवी फैल कर सेल वॉल के संपर्क में आ जाता है वा जो टर्गिट प्रेसर वा सेल का आयतन बढ़ जाता है इस परकार सेल अपनी पूर्व इस्तिती में आ जाता है ये संपूर्ड पिर किरिया डी प्लाजमो लाइसिस कहलाती इसके जस्ट अप जिसमें जो सॉल्यूशन की सांदरता है वो कम है और सॉरी एक सेकंड जिसकी सॉल्यूशन की सांदरता कम है और साइटो प्लाजमी की सांदरता अधिक है जब हमने ऐसे सॉल्यूशन में रखा किसी जीवद्रवी संकुचित सेल को तो बापस से वो अपनी जो पहले स्टेज में थी वो सेल अपनी वापस वैसी स्टेज में आ जाती है यह पिर के लिए डी प्लाजमोलाइसिस कहलाती है सो गाइस वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक से और सब्सक्राइब जरूर करें मिलती हूं मैं आपके लिए नेक्स्ट टॉपिक के साथ